हमारे साथ जुतेश जुड़े हैं स्वागत है आपका हालो हालो सवाल बताईए अपना मैं मुझे ना मुँपे दाग हुटाई है बहुत इलाज पर वाल यहां दाद नहीं जा रही है दाग मुपे दाग ठीक हाँ दिखिए जो बच्चे बड़े जिनके जाईयां हो जाती ही चेहरे पर काली काली निशानात महा से या उनके निशानात हो जाते हैं उन्हें चाहिए के गौन मौरिंगा ले ले असली वाला इनकली बहुत मिलता और अधा ग्राम पानी में डाल कर रोजाना पी लिया करें इससे ही आपकी परिषानी ठीक होना मुमकिन है तो देखिए बहुत छोटा सा आपको नुस्का यहाँ पर बता दिया गया है बस वो आपको अपनाना है अगर आपको अपनी परिशानी दूर करनी है या पिर अब आपको कोई मैदि स्वागत है आपका हालो हालो क्या नामे कहां से बात कर रहे हैं हालो हालो जी सवाल करिए आप अपना जी शार हमें बारा में जुकाम रहता है उसकी कोई नुक्सा है बारा महीने जुकाम रहता है बारा महीने जुकाम रहता है बहुत पराना है तो वो भी ठीक हो सकता है और जुकाम वाले नजले वाले इस वक्त बड़ी तकलीफ में आ सकते हैं अगर उन्होंने अपना ख्याल न क्पताता हूँ आपको दखिए यह इम्यूनिटी की कमी की वज़े से हमें हर वक्त नजला या खासी या कफ फातना च्छीकाना यह सब रहता है जब तक अशान में इम्यूनिटी की कमी यह रोक पिति रोधक शम्ता है वो कम होने से हमें ऐसा होता है और जब तक रोग पिती रोदक शमता नहीं बढ़ती हम ऐसे ही रहते हैं वक्ती तोर पर हम जो इलाज करते हैं वो एक दो दिन के लिए वो शांत कर देती फिर वही शुरू हो क्योंकि आपका मिजाज थंडा होता है यानि आप थंडी प्रवर्ती के स्वामी होते हैं तो घरेली नुस्चे के तोर पर आप ले सकते हैं लिसोडा उनाब अलसी फिर बोलता हूँ आप लिख लें लिसोडा उनाब अलसी 100,00 ग्राम और 30 गिराम इसमें पीपलें डालिए जो आपके किचैन में मौझूद रहती हैं इनको पाउडर बनाके एक चम्माश सुबा एक चम्माश शाम खाएं और दवा की जिवरत हो तो आपको माजून आर केर खानी चाहिए सुबाश शाम खाली पेट और रात को सोते समय और कमसकम अज़ बादाव शाम शाम से बोल रहा हूं मेरा उमर फियात्र बरस है अच्छा तो मेरा सर और और ग्रास हूं आज करी करी 20 साल के डोनों पार में जर जाए सुजंग बना रहा है तो इसार कल मैं आम से तीजीव पर प्रोग्राम देखे ते ते हमको बहुत अच्छाल आग से घर से निकलना है नहीं रहा है और बहुत दर्श करता है पैर में और बहुत दाक्टर को देखाए यह लोपत्री घूमिपत्री तब राजी भी इठाया लेकिन फाइदा ने होता है अधिकिए यह सुदाज ची आप जो हैं बहुत इत्मिनान रखें एक नुसका बता हैं देखिए आपके घर में या बजार में तो मिलती है एक चीज मिलती है अलसी अलसी को ले लीजे पांच सो ग्राम अलसी खरीद कर और इसको थोड़ा सा भून कर पौडर बना लें यह आसान काम है और इसमें सो ग्राम गौन मौरिंगा मिला दें वह सौरी इसमें सो ग्रा गौन सियाह मिला दे एक काला गौन आता है जो मुश्किल से मिलता है और नकली भी बहुत मिलता है उसको असली लेना है ये देखने में ब्राउन और कहने में काला हम लोग इसे गौन सियाह कहते हैं या काला गौन कहते हैं और जायके में बहुत कड़वा होता है ये असली लेन है 100 ग इसका फॉडर बनाकर आप अल्सी में मिला दें और इनका मिश्रन जो है आपको एक गिराम सुबभे एक गिराम दुपेर एक गिराम शाम खाने के बाद लेना है और आप देखे हैं कि यह मिश्रान खतम होते होते आपकी लाठी आपके हाद से शूट सकती है नेक्स्ट कॉलर है राहुल MP से हमारे साथ स्वागत है राहुल जी हाँ जी बोलिए सवाल करिए कब से कितनी एज है आपकी शूगर वालों दादी को शूगर हुई है ठीके वाई आप दादी का खयार लगते हैं बड़े अच्छे इंसान है और देखे शूगर दादी को हो या नानी को हो शूगर सबके साथ एक बिहाँ करती है और आपको नहों आपकी पत्नी को नहों आपके परिवार को नहों पचास साल के आसपास ही शूगर होना शूरू हो जाती है आम तो पर तो एक शिरका आता है जिसे कहते हैं जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का तीन चमच रात को दादी को पानी में मिला कर पिलवा दिया करें बहुत फाइदे में रहेंगी और सेहत उनकी अच्छी रहेगी डायबटीज कंट्रोल रहेगी और जो लोग ये चाहते हैं कि उनको शुगर ना हो तो वो भी कभी कभी इसको पी लिय है कि चमच पानी में मिला कर ही बिलाइए क्योंकि काफी तेज सिर्का होता है आप भी ले सकते हैं कभी कभी ताके आप की हालत दादी जैसी नहों चलिए नेक्स्ट कॉलर हैं आगरा से हमारे साथ समरीन स्वागत है आपका है कि मैं हां जी बोलिए आखों में दिक्कत है जी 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 आपकी उमर क्या है उमर आपके पंदरा या सोल होगी पंदरा या सोला जी ठीक है बहुत चोटी उमर है आपकी और गौत तकलीट में आ गए अच्छा बड़ा आसान नस्खा है आप देखिए एक एक गाजर का जूस रोजाना पिया करिए और अपने चेश्मे का नंबर याद रखिए और फिर पांच महीने बाद आप अपना टेस्ट कराना आपको बहुत फाइदा मिलेगा एक गाजर का जूस रोज पिया करिए ठै श्याद आपसे हमारा कॉन्टेक टूट किया एक बाद फिर से कॉन्टेक करने का प्रियास कीजी का दर्श को कारक्रम में कॉल नहीं लग पाता है तो आप 24 आर्स कभी भी हेल्पलाइन नंबर पे कॉन्टेक कर सकते हैं बाकि लाइफ कारक्रम तो चल ही रहा है अगर आप सी चाहते हैं शिकायत जब आप लोग करते हैं कि लाइफ हकीम साहब नहीं जूरते हैं आप उनसे बात करा दीजे तो आपकी वो शिकायत अब दूर हो रही है दर्श को आप लोग बात कीजिये उन से घरेलू नुसके जानिये लेकिन कॉपी पैनल लेके जरूर बैठीए और TV क्पा volume करके बात कीजे जिससे की आप हर एक बात अच्छे से सुन पाएं जान पाएं क्योंके नुश्पें कीम्ती होते हैं बहुत मेध्य होते जो आपके हर एक फोटो जड़ से कर सकते हैं इसी के साथ कुछ और बात कर लेते हैं संज्य हमारे साथ स्वागत है आपका मंजी नमस्कार जी नमस्कार मेरा क्या हस्टेट साफ नहीं होता है हस्टेट खाना पड़ता है उसके बाद मेरे आँखों के शूजन रहती है ये एक समस्क्या है लगे क्या उम्र है आपकी सज्जे साफ 38 53 53 खीक है यह उम्र में परिशानी आती है ब्लट पेशर चेक कराएं जिसके भी आँखों के नीचे सूजन होती है उसको ब्लट पेशर होता है तो ब्लट पेशर जड़ुर चेक कराएं और कप्स के मरीज को भी पेशर रहने लगता है बढ़ा अच्छा नस्खा एक है आप खुद बना लें खुद इस्तमाल करें देखिए अलसी पांच सो ग्राम अलसी पांच सो ग्राम आमला सो ग्राम मेथी सो ग्राम और इसमें मिलाईे कलोंजी का नमक कहते हैं आसान जबान में कलोंजी का एस्टेक इंगलिश में कहते हैं और रसायन कलोंजी का हिंदी में कहते हैं ये मिल जाए असली तो इसमें सो ग्राम मिलाकर इसका पाउडर बनाएं और एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम खाने से पहल जाएं ठीक होना मुम्किन है अगले कॉलर हैं MP से अंजना हमारे साथ स्वागत है अंजना बोले सर्वाइब नमस्कार बोलती हूं आपका बहुत बहुत तुक्रिया हद्मेंट को दमाई दे रहे थे आपके हाट के लिए उगर में बनाई थी बनेगरवानी येसिन बनेगरवानी वो से बहुत साइदा है और दूस्य वाद मैं शीहागौन का नाम पेड़ का नाम जानना चाहती हूं एक बात दूस्य वाद मेरे देटा दान्स बहुत खित खिताता है यहां की जाओ और उसकी उमर हो रही है 20 साल करें इसमें आवाज आत हिंदोस्तान आपको सुन रहा है कि आपने क्या नुस्खा दिया अपने पती को जो फायदा हुआ जो मैंने आपको बताया था ताकि लोग उसे इस्तमाल करके अपने पती पत्नी और परिवार की हिफाज़त कर सके आप हैं लाइन पर शाद आपका लाइन कट गई आप सुन जो आपने बताया था ताकि सब लोग फाइदा उुछा सकें लेस। कर जूछ लिया था हां अधर्ण कर जूछ लिया था झी इपू कर रच लिया था हूज कितना कितना बरावन अस्तरा लिया थाकि लिया था एके क्लीटर अब तकि अज़ आपके च्छी क्रूमीटर चल लेते और उन्हें ऐसा लगता है चलती चलेगा है और बहुत धन्यवाद आपका बताने का और लोग ना फीडबेक कॉल कम करते हैं आपका बहुत धन्यवाद के आपने फीडबेक दिया ये सब के लिए है जो भी लोग चालिस मैं तालिस साल के ज्याद फालिज नहो और ये बहुत अच्छा नस्खा है आप खुद बनाएं खुद इस्तमाल करें ये मैं ने अभी शुरू ही किया है कि उनके पती चलने लगे च्छे किलो मीटर जो चलनी पाते थे और आपका सवाल ये है कि गौनसिया क्या होता है गौनसिया एक पेड़ का गौ पेड़ आपनूस का पेड़ कहते हैं अच्छा इसकी अभी तो चलन बहुत कम हो गया किसी जमाने में इसकी बांसरी बनती थी बांसरी काली सी होती थी आपने देखा होगा उस जमाने में मैटल नहीं होता था अब तो सब कुछ मैटल का बनने लगा तो ये देखने में बड करवाहट बहुत खतरनाक है लेकिन यह करवाहट जो है इसने पूरे भारत में हंगामा किया हुआ है क्योंकि आदा गिराम खाने से सुबा शाम आदा आदा गिराम खाने से कैसा भी जोडों का दर्द हो उससे निजात मिल सकती है